सुप्रभात बच्चों, बेटा आज हम करेंगे अध्याय नंबर छः के प्रश्न उत्तर। इसमें छोटे भी, लघु वाले भी और दीर्घ वाले भी, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, सी हांगती कौन था? तो सी हांगती वन वर्ड में देना इसका उत्तर, चीनी सम्राट। प्रश्न नंबर दो सी हांगती अपनी प्रजा से नाराज़ क्यों था? तो पुस्तक पढ़ने के कारण, ये इसका उत्तर है। प्रश्न नंबर तीन सी हांगती ने क्या आदेश दिया? पुस्तकें नष्ट करने का। प्रश्न नंबर चार, पुस्तकें मनुष्य के किन भावों से मिलकर बनती हैं? तो किन से मिलती है बेटा? मनुष्य की चतुराई, अनुभव, ज्ञान, भावना और कल्पना और दूरदर्शिता से मिलकर बनती है। अगला है अति लघुत्तरीय प्रश्न। सम्राट की मृत्यु के बाद पुस्तकों का क्या हुआ होगा? तो इसका सही उत्तर होगा सम्राट फिर से, सॉरी बेटा, पुस्तकें फिर से लकड़ी के कुंदों के रूप में प्रकट हो गई। प्रश्न नंबर दो, सिकंदरियों के पुस्तकालय को आक्रमण आक्रमणकारियों ने क्यों नष्ट कर दिया था? तो भाई उनका कहना था किनका? आक्रमणकारियों का, कि पुस्तकें पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। पुस्तकें वही कहती हैं जो उनके पवित्र ग्रंथ ने पहले ही कह रखा है, इसलिए पुस्तक पढ़ रखने का कोई लाभ नहीं। प्रश्न नंबर तीन, हेन तनसांग ने क्या सपना देखा था? तो उसने सपने में देखा कि विश्वविद्यालय का सुंदर भवन कहीं गायब हो गया और वहाँ अध्यापक और विद्यार्थियों के स्थान पर क्या बंधी हुई देखी उसने? भैंसें बंधी हुई देखी। अब देखते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो बड़े हैं। साहित्य की दृष्टि से भारत का अतीत महान है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। तो भारतीय संस्कृति अति प्राचीन है। प्राचीन काल से ही भारतीय भाषाओं जिनमें संस्कृत प्रमुख है, में ज्ञान की लिपिबद्ध रचना होती है। किसमें? संस्कृत में। और इसी संस्कृत में ज्ञान के लिपिबद्ध करने रहने की परंपरा भी रही है। इस प्रकार हमेशा साहित्य की रचना होती रही। भारत के कोने कोने से कवियों और विद्वानों ने संस्कृत के ज़रिए ही भारतीय साहित्य का भंडार भरा। हिमालय पर्वत और गहरे सागरों को पार करके भारतीय साहित्य दूर देशों तक पहुँचा और अपनी महानता से विदेशियों को परिचित करवाया। अगला प्रश्न है बेटा इसमें लास्ट, कागज़ ही जलता है, शब्द तो उड़ जाते हैं।
इस कथन से क्या अभिप्राय है, स्पष्ट कीजिए। तो ये कागज़ ही जलता है। जब सम्राट ने पुस्तकों को जलवा दिया था, नष्ट करवा दिया था, उस समय कहा गया था कि कागज़ ही तो जलता है। कुछ विद्वान लोगों ने कहा कि शब्द तो उड़ जाते हैं, ज्ञान तो ज्ञानवान में सदा ही विद्यमान रहता है। वह जितना विचारता है उतना ही खोजता है। वो जितना विचार कर लेता है उतना वो लिख भी लेता है, लिखता भी नहीं है तो उतना लोगों में पहुंचाने की कोशिश भी पूरी करता है, उतने ही उन्नत विचारों का संग्रह भी कर लेता है। पुस्तकें तो कागज़ का रूप होती हैं जो नष्ट हो जाती हैं, लेकिन जिन लोगों ने उनसे ज्ञान प्राप्त कर लिया वे भावरूपी शब्द तो नष्ट नहीं हो सकते, और वे तो उन लोगों के दिमाग में इकट्ठे भी हो रही हैं जो उनके लेखक अथवा पाठक रहे हैं। तो कहता कि कागज़ जल, कागज़ ही तो जला है, बाकी लोगों के दिमाग में जो ज्ञान भरा हुआ है वो कैसे नष्ट हो सकता है। तो आज का होमवर्क है बेटा आपका, ये सभी छोटे बड़े सारे प्रश्न उत्तर अपनी फिर नोटबुक में लिखोगे, क्योंकि अगले दिन संडे है, छुट्टी है आपकी, और याद करोगे। धन्यवाद।